हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने चैनल study IQ premium पर। आज हम लेके आ गए हैं आपके बीच में CRPF tradesman safai karmachari का ग्यारहवां पार्ट। तो जो भी फ्रेंड्स हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं वो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। पुराने फ्रेंडों से रिक्वेस्ट होगी वो ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को शेयर करते रहें और हमारे साथ बने रहें। तो फ्रेंड्स, जो भी फ्रेंड्स हमारे पहली बार आए हैं उनको बता दें कि हमारी इनकी प्लेलिस्ट बनी हुई है जहाँ पे आप जाके सभी वीडियो को वॉच कर सकते हैं। और हम जल्द ही आपके लिए कुक से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन लाने वाले हैं जो कि हमारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन होंगे और जो कि हमारे सफाई कर्मचारी के भी ये क्वेश्चन हम कुछ लाने वाले हैं जो कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन होंगे। तो ठीक है फ्रेंड्स, बने रहिए हमारे वीडियो के साथ इसी प्रकार की जानकारी के लिए। चैनल करें study IQ premium को। चलिए चलते हैं अपने क्वेश्चन को लेते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा, डब्ल्यू सी बाउल की सफाई किससे की जाती है? इसका सही आंसर होगा टास्की आर सिक्स से। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, स्टील बॉडी की सफाई के लिए क्या उपयोग किया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा टास्की आर वन। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, टास्की are to रसायन का उपयोग करके बाथरूम की दीवार कैसे साफ करेंगे? तो इसका सही आंसर होगा डस्टर में लेकर दीवार पर लगाएंगे, जिससे टास्की are to रसायन का उपयोग किया जाता है, डस्टर में लेकर दीवार पर लगाएंगे जिससे उसकी सफाई हो जाएगी। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। स्टील बॉडी पर रसायन छिड़कने के बाद क्या करेंगे? तो उसे सूखे डस्टर से सुखाएंगे। तो ध्यान रखेंगे हर एक क्वेश्चन का आपको क्या जवाब देना है, क्योंकि ये ट्रेड टेस्ट में आपसे पूछे जाते हैं जो कि मौखिक क्वेश्चन होते हैं। कुछ क्वेश्चन ऐसे भी हैं जो कि आपके एग्ज़ाम के तौर पर पूछ लिए जाते हैं एग्ज़ाम में, क्योंकि 50 नंबर का आपका ट्रेड टेस्ट होता है जिसमें क्वेश्चन 50 नंबर के भी आते हैं, जिसमें ये पूछ लिए जाते हैं। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, गंदगी का मुख्य कारण क्या है? लोगों का स्वच्छता के प्रति जागरूक ना होना। तो इसका सही आंसर यही होगा, गंदगी का प्रमुख प्रमुख कारण यही है जो कि लोगों को स्वच्छता से प्रेरित नहीं करता, इसलिए ये गंदगी बढ़ रही है। अगर लोग स्वच्छता के प्रति जागरूक होंगे तो यहाँ पे गंदगी नहीं होगी हमारे भारत में। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा, गंदगी की वजह से कौन सा रोग हो सकता है? तो ऑप्शन आपके सामने, इसका सही आंसर है डायरिया, टाइफाइड, निमोनिया, हेपेटाइटिस या मलेरिया। तो ये सभी हो सकते हैं गंदगी की वजह से।
चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, क्लीन वाटर क्यों ज़रूरी है? तो इसका सही आंसर होगा बीमारी से बचने के लिए क्लीन वाटर ज़रूरी है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, बाहर शौच जाने से वातावरण में क्या प्रभाव पड़ता है? इसका सही आंसर होगा वातावरण प्रदूषित होता है, जो कि मल बाहर अगर हम जाते हैं तो वहाँ पे वातावरण का प्रदूषण बनता है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, बाहर शौच जाने से गंदगी फैलाने वाला कारक क्या है? तो इसका सही आंसर होगा मक्खी और हवा, जो कि हवा के जरिए जो कि गंदगी है फैलती है और मक्खी के जरिए भी ये फैलती है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, आपके अनुसार हाथ साफ करना क्यों ज़रूरी है? तो क्या आंसर देंगे आप? इसका सही आंसर आप देंगे सुरक्षा के लिए और जीवाणु के खतरे से बचने के लिए। तो यही सही आंसर होगा इसका, क्योंकि अगर आप हाथ नहीं धोंगे तो जल्दी ही आप बीमार पड़ जाएंगे। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा, हाथों को कब साफ करना चाहिए? इसका सही आंसर होगा खाने से पहले और शौच के बाद हाथों को ज़रूर साफ करना चाहिए। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। तो ठीक है फ्रेंड्स, यही था इसका आंसर। तो चलिए चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, वर्ल्ड हैंड वॉशिंग डे कब मनाया जाता है? तो वर्ल्ड हैंड वॉशिंग डे कब मनाया जाता है, इसका सही आंसर लेंगे। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन 16 अक्टूबर को यह मनाया जाता है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, वर्ल्ड हैंड वॉशिंग डे क्यों मनाया जाता है? तो इसका सही आंसर लेंगे, रोगों से बचाव व साफ सफाई के प्रति जागरूकता बढ़ाने के लिए ये मनाया जाता है। वैसे सरकार फ्रेंड्स काफ़ी जागरूकता फैला रही है लोगों के बीच में, तरह तरह के डे के लिए मनाए जाते हैं और तरह तरह के अभियान चला रहे जा रहे हैं सफाई के लिए, तो आप ज़रूर ध्यान दें इनके बारे में। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, बाथरूम सफाई का एक महत्वपूर्ण अंग क्या है? टॉयलेट बाउल की सफाई, दीवारों की सफाई, टॉयलेट निचली सतह की सफाई। तो ये सभी कारण हैं। बाथरूम सफाई का महत्वपूर्ण अंग यही होते हैं, टॉयलेट बाउल की सफाई, दीवारों की सफाई और टॉयलेट की निचली सतह की सफाई। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपके सामने, आपके अनुसार बाथरूम को क्लीन कितने समय के बाद करना चाहिए? इसका सही आंसर होगा जब गंदा होता है तभी इसको सफा कर दें, इसका कोई निश्चित समय नहीं होता है। आपको जब गंदगी इसमें दिखे तो तभी आपको सफा कर देना चाहिए। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
अगला क्वेश्चन हमारा, बाथरूम में अधिकतर किसके दाग देखने को मिलते हैं? तो इसका सही आंसर होगा कठोर जल के, जो कि हार्ड जल होता है आपका, उसके अधिकतर दाग देखने को मिलते हैं बाथरूम में। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, गंदगी से होने वाली बीमारी से बचने का उपाय क्या है? तो हाथों को अच्छी तरह धोते रहना चाहिए, जिससे हम गंदगी से होने वाली बीमारियों से बचा जा सकता है, क्योंकि गंदगी हमारे शरीर में हाथों के ज़रिए जाती है। अगर हमारे हाथ गंदे होंगे और हम कुछ उनसे खाएंगे तो वो जो भी आपके कीट लगे हुए हैं हाथों पे, वो अंदर पेट में चले जाएंगे और जिनसे आपको बीमारी हो सकती है। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा, पानी को साफ करने का विकल्प क्या है? तो इसका सही आंसर होगा क्लोरीन टैबलेट, ब्लीचिंग पाउडर और पानी को उबालकर। तो इसका सही आंसर यही होंगे। पानी को साफ़ करने के ये कई तरीके हैं, जो कि जिसमें क्लोरीन टैबलेट होती है, ब्लीचिंग पाउडर भी हो सकता है और पानी को उबाल कर भी साफ़ किया जा सकता है। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन अगला क्वेश्चन है हमारा, बैक्टीरियोलॉजिकल टेस्ट से क्या पता चलता है? तो इसका सही आंसर होगा पानी में क्लोरीन की मात्रा इससे पता चलती है, इसको ध्यान रखेंगे। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा, डायरिया में व्यक्ति के शरीर में क्या कमी आती है? तो इसका सही आंसर होगा डिहाइड्रेशन, जो कि पानी की कमी होती है, इससे डायरिया में व्यक्ति को कमी आ जाती है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा, प्लान ए बी सी का संबंध किससे है? तो ये क्या है प्लान ए बी सी? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन आपके सामने है डायरिया। तो प्लान ए बी सी संबंधित है डायरिया से। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा, इस किसका उपयोग करने पर पानी में स्वच्छ कर सकते हैं? तो किसका उपयोग से पानी को स्वच्छ कर सकते हैं? तो सेडिमेंटेशन, फिल्ट्रेशन या क्लोरीनेशन, तो इनसे ही पानी को शुद्ध किया जा सकता है। तो ये तीनों तरीके हैं, सेडिमेंटेशन, फिल्ट्रेशन और क्लोरीनेशन। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, नगर पालिका महानगरों में पानी को किस प्रोसेस से गुजरने के बाद आम नागरिकों तक प्राप्त कराया जाता है? जो कि शहर हैं बड़े बड़े, तो जो नदियों में से पानी लाया जाता है उनसे पूछ रहा है कि वो क्या क्या प्रोसेस से गुजरते हैं तब वह पानी योग्य, पीने योग्य हो जाता है। तो इसका सही आंसर होगा सेडिमेंटेशन, फिल्टराइजेशन और क्लोरीनेशन। ये तीनों ही प्रोसेस उसमें किए जाते हैं तब आम नागरिक तक वो प्राप्त होता है पानी पीने के लिए। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा, फ्लोर मीटर टर्बिडिटी किसका हिस्सा होता है? तो किसका हिस्सा होता है? तो इसका सही आंसर होगा पानी में मैलापन। तो पानी में मैलापन जो होता है वो फ्लोर टर्बिडिटी के हिस्से का एक कारण है।
इसका सही आंसर यही होगा, पानी में मैलापन। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। पानी के शुद्धिकरण में एल्बम का काम क्या होता है? तो इसका सही आंसर होगा रेत के छोटे कणों को पानी के नीचे बैठाना एल्बम का काम होता है पानी के शुद्धिकरण में। तो चलिए फ्रेंड्स, यही थे आज के महत्वपूर्ण क्वेश्चन। मिलते हैं अगली वीडियो में। इसी प्रकार की वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें और मिलते हैं अपने अगली वीडियो में। हमारे चैनल पर इसकी प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप वहां से जाके सभी वीडियो को वॉच कर सकते हैं और देख सकते हैं। और जल्दी आपको कुक से संबंधित क्वेश्चन सीरीज मिलने वाली है। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। Okay bye.